हेलो बच्चों, welcome to our channel KV360। ये है क्लास फर्स्ट की हिंदी की बुक sarangi और इसमें आज हम करेंगे इसका तीसरा पार्ट जो कि है reena ka din। तो चलिए इस कहानी को पढ़ते हैं और फिर इसके बाद में इसके क्वेश्चन आंसर्स को भी करते हैं। हर दिन रीना सुबह जल्दी उठती है, उठकर बिस्तर को ठीक से लगाती है, नीम की दातून से अपने दांत साफ करती है, साबुन से नहाकर रीना स्वच्छ कपड़े पहनती है। तो आप लोग देख रहे हैं ये बच्ची है, ये बच्ची, इस बच्ची का नाम रीना है और रीना क्या करती है, रोज़ सुबह जल्दी उठ जाती है। जैसे आप लोग उठ जाते हैं ठीक वैसे ही वो भी सुबह सुबह जल्दी उठ जाती है। फिर क्या करती है, अपना बिस्तर सही करती है और नीम की दातून से अपने दांत साफ करती है। आप लोग ब्रश यूज़ करते होंगे लेकिन वो क्या करती है, नीम की दातून से अपने दांतों को साफ करती है, क्योंकि वो जो नीम की दातून होती है बहुत अच्छी होती है और उससे हमारे दांत साफ हो जाते हैं, हमारे दांतों में किसी तरह के कीड़े नहीं लगते। साबुन से नहाकर अपना रीना स्वच्छ कपड़े पहनती है और फिर वो साबुन से नहाती है और अच्छे साफ़ सुथरे कपड़े पहनती है। वह अपने बाल में तेल लगाकर कंघी करती है। फिर क्या करती है, वो अपने बालों में खुद तेल लगाती है और उसको कंघी करती है, जिससे कि उसके बाल मजबूत रहें और अच्छे दिखें। रीना माँ के बनाए पराठे और सब्जी आनंद के साथ खाती है। और वो क्या खाती है, जो उसकी माँ बनाती है पराठे और सब्जी, उसको बहुत ही अच्छे तरीके से खाती है क्योंकि वो उसको अच्छे लगते हैं, क्योंकि उससे वो उसको एनर्जी मिलती है और वो हमारे लिए लाभदायक होते हैं स्वास्थ्य के लिए। रीना माँ के गले लगती है और फिर स्कूल चली जाती है। अपने माँ को गले लगाती है और वो रोज़ स्कूल चली जाती है। आपको भी ऐसे ही करना चाहिए। आपको भी क्या करना चाहिए, जो आपकी माँ बनाती है माँ, उसको आपको खाना चाहिए। घर का भोजन ही खाना चाहिए, बाकी फास्ट फूड जंक फूड कभी भी नहीं खाना चाहिए। कभी कभार अगर मन होता है तो महीने में एक बार खा लिया तो अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रोज़ नहीं खाना चाहिए। फिर क्या होता है, स्कूल के रास्ते में रीना अपनी सहेली दीपा से मिलती है। अब आप देख रहे हैं ये एक मीना है और एक दीपा है। दोनों क्या करते हैं, मिलते हैं, स्कूल में जाते हैं और तो रीना है उसको क्या बोलती है, सुप्रभात बोलती है। जैसे आप गुड मॉर्निंग बोलते हैं वैसे ही वो हिंदी में सुप्रभात बोलती है। दोनों एक दूसरे से सुप्रभात कहते हैं और हंसी हंसती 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 खेलती स्कूल जाती हैं। दोनों एक दूसरे से मिलते हैं और क्या करते हैं, एक दूसरे को सुप्रभात बोलकर हंसते खेलते हुए स्कूल चले जाते हैं, विद्यालय चले जाते हैं। स्कूल में प्रार्थना के बाद रीना अपनी कक्षा में जाती है। जैसे ही उनकी अध्यापिका वो कक्षा में आती हैं, सभी बच्चे खड़े हो जाते हैं और नमस्ते करते हैं। अध्यापिका भी मुस्कुराती हुई नमस्ते करती हैं। तो आपके स्कूल में प्रेयर होती होगी, ठीक उनके स्कूल में भी ऐसे ही प्रेयर होती है। और प्रेयर के बाद सारे बच्चे कहाँ चले जाते हैं, स्कूल में चले जाते हैं। और स्कूल में जाते ही जब जैसे ही उनके क्लास में, उनकी कक्षा में उनकी अध्यापिका, उनकी टीचर आती हैं, वो उनको क्या करते हैं, उनके सम्मान में खड़े हो जाते हैं और उनको नमस्ते बोलते हैं। अध्यापिका भी मुस्कुराती हुई सभी, सभी को नमस्ते करती हैं। रीना स्कूल में मन लगाकर पढ़ाई करती है। रीना पूरे दिन स्कूल में मन लगाकर पढ़ती है। वह अपनी सहेलियों के साथ खेलती है और थोड़ी शरारत भी करती है। सारे बच्चे क्या करते हैं, खेलते हैं, पढ़ते हैं और अच्छे से पूरा दिन व्यतीत करते हैं। रीना भी ठीक वैसे ही पढ़ती है और थोड़ी शरारत भी करती है, क्योंकि बच्चे हैं थोड़ी शरारत करते हैं। लेकिन फिर क्या करते हैं, घर आकर वह हाथ मुंह धोती है और घर आने के बाद तुरंत क्या करती करती है, अपने हाथ मुंह को धोती है। फिर वह अपने स्कूल की सभी बातें अपने परिवार को बताती है और जो जो स्कूल में हुआ, जो भी उसने गेम खेला, जो भी पढ़ाई की, उसको आकर अपने परिवार के लोगों को बताती है। रीना अपने प्यार ड्रेस से छोटे भाई के साथ खेलती भी है, उसके बाद अपने छोटे से भाई के साथ खेलती है। रीना को रात को जल्दी नींद ही नींद आ जाती है। दादी प्यार से रीना को शुभ रात्रि कहकर सुला देती है। और दादी क्या करती है, वह दादी के पास जाती है, दादी के साथ बातें करती है, उनको सब कुछ बताती है और बाद में दादी के साथ बातें करते करते वह सोने लगती है। तो उसकी दादी उसको शुभ रात्रि बोलती हैं और वह सो जाती है और वो भी। तो इस तरह हमने देखा इस कहानी में रीना किस तरह सारा काम करती है और अच्छे से स्कूल जाकर स्कूल से घर आती है और सारे के सारे काम अपने आप करती है। सारा दिन पढ़ाई करने के बाद, खेलने के बाद वह उसे अच्छे से नींद आती है और आराम से वो सो जाती है। तो आपको भी क्या करना चाहिए, मन लगाकर सारे काम करने चाहिए, अपने टीचर्स की बात माननी चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए, उनको नमस्ते करना चाहिए और घर पर जो भी आप स्कूल में पढ़ते हैं वो सारी बातें आपको स्कूल स्कूल की बातें घर पर बताना चाहिए और घर पे परिवार पर से उनके बारे में बातें करनी चाहिए। और फिर कहानी सुनना या जो भी है अपने भाई बहनों के साथ खेलने के बाद जल्दी सो जाना चाहिए और सुबह उठ जाना चाहिए, क्योंकि जल्दी सोएंगे तभी हम जल्दी उठ सकते हैं। फिर आगे देखते हैं बातचीत के लिए इसमें अब प्रश्न उत्तर हैं। रीना सुबह अपनी सहेली से मिलने पर क्या करती है? वह उनसे नमस्ते बोलती है, नमस्ते कहती है। हम लोगों ने देखा पाठ में, नमस्ते कहती है। रीना की दादी रात को सोने से पहले मीना से क्या कहती हैं? रीना की दादी सोने से पहले उसको शुभ रात्रि बोलती हैं, शुभ रात्रि कहती हैं, कहती हैं। आप क्या कहकर बड़ों का अभिवादन करते हैं? हम बड़ों से नमस्ते कहकर उनका अभिवादन करते हैं। फिर है, घर पर जब कोई अतिथि आते हैं तो आप क्या कहकर उनका स्वागत करते हैं? तो जब भी घर पर कोई अतिथि आते हैं तो तो हम उनसे उनसे नमस्ते करते हैं।
अगला है, अगर आपको रास्ते में कोई परिचित जन मिल जाए तो आप क्या कहते हैं? उनसे भी हम नमस्ते कहते हैं, नमस्ते कहते हैं। चलिए फिर आगे देखते हैं, खोजें जानें। पता कीजिए कि आपके सहपाठियों के घर पर अभिवादन कैसे किया जाता है। सभी के घर पर जो आपके बच्चे हैं, आपके साथ के फ्रेंड्स हैं, मित्र हैं, उनसे आपको पूछना है कि उनके घर पर अभिवादन कैसे किया जाता है। ठीक है, चलिए अभिनय सहित समझाइए कि आप मंजन कैसे करते हैं, मंजन कैसे करते हैं उसको आपको करके दिखाना है, कैसे नहाते हैं उसका अभिनय करके दिखाना है, बाल कैसे बनाते हैं, खाना कैसे खाते हैं, हाथ कैसे धोते हैं, कैसे सोते हैं, इस तरह की आपको एक्टिंग करके अपने क्लास में बताना है। खेल खेल में मिट्टी से घर घर खेल की चीज़ें बनाइए, जैसे चूल्हा, थाली, कटोरी आदि। अब अपने मित्रों के साथ मिलकर घर घर खेलिए। तो ये सारे बच्चे क्या हैं, आपस में घर घर खेल रहे हैं। उनसे बहुत सारी चीज़ें जो घर में बनती हैं, चूल्हा, कटोरी, मिट कटोरी, थाली आदि चीज़ें बना रहे हैं और उनके साथ खेल रहे हैं। तो आपको भी इस तरह से मिट्टी के साथ चीज़ों को बनाना है और फिर अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने मित्रों के साथ खेलना है। फिर है सबके घर, रेखा खींचकर पशु पक्षियों को उनके घर तक पहुंचाइए। तो यहाँ पर क्या है, बहुत सारे पशु पक्षी हैं। ये उल्लू है, ये चिड़िया है, ये खरगोश है, ये गाय है। अब आपको बताना है कि कौन कहाँ रहता है। तो चिड़िया कहाँ रहती है, चिड़िया को यहाँ पर घोंसले में पहुँचा देते हैं। फिर उल्लू को इसमें, इसके अंदर पेड़ के। रैबिट कहाँ रहता है, रैबिट यहाँ, यहाँ जाएगा। गाय यहाँ चली जाएगी, मछली तालाब में चली जाएगी, गिलहरी यहाँ चली जाएगी और सॉरी ये जो उल्लू ये, ये पेड़ पर कहीं बैठ जाएगा। तो इस तरह से हमने देखा कि कौन से जानवर कहाँ बैठेंगे, उनको हमने उनके घर तक पहुँचा दिया। तो ये थी हमारी आज की कहानी जिसका नाम है रीना का दिन। आप भी इसको पढ़ते रहिए और इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.